Hello guys, welcome back to my channel. तो भाई आज आपके सामने आई है FZ X Yamaha की तरफ से इसका न्यूली लॉन्च वेरिएंट आप इसका देख पा रहे हो। सामने आपका इसका ऑरेंज कलर है और इसमें आपको सिर्फ टैंक पर ही आपको ज़्यादातर ऑरेंज कलर देखने को मिलेगा, अदरवाइज सारी बाइक मैट ब्लैक कलर के आपके अंदर प्रोवाइड होती है। तो भाई बाइक के लुक्स और डिज़ाइन की बात करें तो काफ़ी हद तक मेरे को यूनिक लगी। इसमें फ्रंट का पार्ट इसका काफ़ी सबसे हटके लगा मेरे को। इसके सेगमेंट की बात करें तो भाई रॉयल इनफील्ड हंटर से थोड़ा मैच करती है, मगर उससे रेट में काफ़ी इसका प्राइस डिफरेंस ज़्यादा है, मतलब ये उससे रेट में कम पड़ती है। अगर मैं डायरेक्ट आपको इसके ऑन रोड प्राइस के बारे में बताऊं तो इसका जो ऑन रोड प्राइस है वो आपको पड़ता है एक लाख साठ हज़ार। मतलब ऐसी लुक के साथ और ऐसा मतलब फीचर्स के साथ इस बाइक की जो प्राइस है वो मेरे को काफ़ी हद तक कम लगी है। और भाई लुक्स के मामले में तो मेरे को काफ़ी सही लगी। इसकी जो फ्रंट हेडलाइट है वो हम आपको आगे चल कर दिखाऊंगा और इसकी जो इसकी टैंक का जो लुक है वो काफ़ी बोल्ड है। तो चलिए बात करते हैं हम इसी के बारे में और देखते हैं क्या कुछ इन्होंने यहाँ पर नया कर रखा है। तो फ्रंट में आप जैसे कि हेडलाइट देख पा रहे हो, हेडलाइट का डिज़ाइन यार मेरे को काफ़ी हद तक यूनिक लगा है और जो इसका विजन है वो भी काफ़ी हद तक बिल्कुल बढ़िया है। मैं आपको ना बाद में ऑन भी करके दिखाऊंगा, पहले आप इस देख सकते हो आपको थ्री लेयर्स आप इसके अंदर प्रोवाइड कर रखी है, मतलब कटआउट्स के साथ, और बीच में आपको यहाँ पर प्रोजेक्टर दे रखा है। तो लाइट का डिज़ाइन तो मेरे को काफ़ी सही लगा और मैं आपको ना चलो अभी इसको ऑन करके दिखाता हूँ कि ऑन होने के बाद जो इसकी विजिबिलिटी है वो कैसी लगती है। तो आप जैसे देख पा रहे हो कि ऑन होने के बाद भाई जो इसकी लुक्स है वो काफ़ी बढ़िया है, मतलब एक आई कैच है। जैसे मैं शोरूम के अंदर मैंने एंट्री मारी सबसे पहले ही नज़र मेरी बाइक इस बाइक के ऊपर गई थी और सबसे पहले इसका जो हेडलाइट है ना, इसका पोर्शन है जो प्रोफाइल हेडलाइट की, वो काफ़ी मेरे को यार यूनिक लगी। मतलब पहली बार मैंने ऐसा डिज़ाइन देखा था ऐसी लो प्राइस सेगमेंट की बाइक के अंदर। आई थिंक अदर बाइक्स के अंदर ऐसा नहीं होता, क्योंकि ज़्यादातर अगर अदर बाइक्स होती हैं तो वहाँ पे क्या करना पड़ता है, अपने को मॉडिफाइड कराना पड़ता है। मॉडिफाइड के अंदर भी इतने मतलब ऑप्शन नहीं होते हैं, मतलब कंपनी ने आपको पहले से ही ऐसा प्रोवाइड करा दिया कि मतलब आपको छेड़ने की जरूरत इसके अंदर कुछ भी नहीं पड़ेगी। एक हटके डिज़ाइन दे रखा कंपनी ने मतलब कि, और साइड में भी आपको यहाँ पे ना मेटल फ्रेम दे रखे हैं ताकि लाइट वगैरह ना हिले। इंडिकेटर्स आप देख पा रहे हो, इंडिकेटर्स मैं आपको ना ऑन करके दिखाता हूँ कि इसकी विजिबिलिटी कैसी है। तो ऑन होने के बाद कुछ ऐसे ब्लिंक करते हैं इंडिकेटर्स आपको येलो टोन के अंदर आपको प्रोवाइड हो जाते हैं। इंडिकेटर इसके साथ ही इन्होंने यहाँ पे अटैच कर रखे हैं। तो फ्रंट का इसका पोर्शन कुछ था आपका इस तरह का। अब इसका नीचे का मैं आपको दिखाता हूँ इसका मड गार्ड। मड गार्ड पे आपको क्या है कि ए बी एस की यहाँ पर इन्होंने ब्रांडिंग कर रखी है और यहाँ पे मेटल सीट भी इसके ऊपर लगा रखी है। ये फुल पार्ट जो मड गार्ड है मेटल सीट के अंदर आपको मिलता है। शोकर्स के ऊपर भी आपको यहाँ पे रबर ग्रिप आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। पूरा स्टील के अंदर आपको इसका शोकर प्रोवाइड हो जाता है। और नीचे की तरफ इसके डिस्क की बात करें तो टू एटी टू एम एम का आपको इसमें डिस्क प्रोवाइड हो जाता है।
और भाई जो टायर सेक्शन है वो भी काफ़ी इसका बोल्ड साइन उन्होंने दे रखा है। और पहले आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एमआरएफ कंपनी की तरफ से इसका टायर मिलता है। साइज़ की बात करें तो इसका साइज़ आपको मिलता है hundred slash eighty seventeen tyre profile इसकी पूरी की पूरी है। जो इसका एलॉय व्हील्स का कलर है आप देख पा रहे हो ब्लैक कलर में आपको दे रखा है। और भाई कोई भी बाइक हो आपको ना उसमें जो स्पोर्ट्स बाइक हो चाहे हैवी बाइक हो बाइबरी के ही आपको उसके अंदर डिस्क प्रोवाइड हो जाते हैं। तो भाई ये थी फ्रंट टायर की प्रोफाइल आपने देखी, एमआरएफ कंपनी आपको इसमें टायर मिला था, ग्रिप काफ़ी इसकी सही दे रखी है। तो चलिए भाई हम बात करते हैं इसके साइड लुक्स के बारे में। तो साइड लुक्स आप इसके देख पा रहे हो भाई, मतलब काफ़ी बाइक का जो, जो टैंक है ना वो काफ़ी हद तक बोल्ड इन्होंने दे रखा है, मतलब काफ़ी चौड़ा है। और यहाँ पे थोड़ा इन्होंने कट आउट्स भी यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। तो मैं आपको ना क्लोज व्यू दिखाता हूँ, मतलब इसके टैंक के ऊपर के जो इसके ग्राफिक्स यूज कर रखे इन्होंने। तो आप जैसे देख पा रहे हो यहाँ पे जो एफ जेड एक्स इन्होंने लिख रखा है, यहाँ पे ब्लैक सिंपल ब्लैक कलर में लिख रखा है, मतलब थ्री डी के अंदर। और नीचे आप ये देख पा रहे हो यामाहा की बैजिंग। और नीचे की तरफ इसके इंजन की तरफ चलते हैं तो वहाँ पर भी आपको यामाहा की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाती है। और नीचे की तरफ आप इसका ये ब्रेक पैड आप देख पा रहे हो, ब्रेक पैड पर थोड़ी सी ग्रिप इन्होंने यूज कर रखी है। और ब्रेक पैड के ऊपर इन्होंने फोर क्यूब कटआउट्स यहाँ पर दे रखे हैं ताकि ग्रिप आपकी अच्छी तरह से बनी रहे। साइड में आप ये व्हाइट कलर का जो बॉक्स देख पा रहे हो, ये डिस्क फुल इसका स्टोरेज होता है। और इसके भाई साइलेंसर की बात करें तो साइलेंसर आप इसका देख पा रहे हो, साइलेंसर फुल ब्लैक कलर में आपको मिलता है। ऊपर की तरफ आपको पूरा प्रोटेक्शन यहाँ पर दे रखा था कि पैरा वगैरह ना लगे हो। यहाँ पे कुछ थोड़ी बहुत जो बाइक की चेसी है उसके ऊपर यहाँ पे पी एस आई वगैरह इसके शो कर रखे हैं, के पी पी एस आई, जो कि आपने देख लिया। और पीछे की तरफ की बात करें तो जिसका टायर सेक्शन है, पीछे का टायर का सेक्शन है वो काफ़ी हैवी इन्होंने दे रखा है क्योंकि इसकी जो चौड़ाई वो भी काफ़ी तेज़ है। एम आर एफ फ्यूज़ के आपको इसमें टायर मिल जाते हैं, मतलब एम, यामाहा की कोई बाइक हो ना, एम आर एफ फ्यूज़ के आपको इसमें टायर प्रोवाइड होंगे। ट्यूबलेस टायर आपको दोनों ही आगे पीछे प्रोवाइड हो जाते हैं भाई। और इसके टायर सेक्शन की बात करें तो इसका टायर जो साइज़ है आपको मिलता है one forty slash sixty R seventeen, जो पूरी इसकी टायर प्रोफाइल आपको मिलती है सिक्सटी थ्री एफ के साथ। और जो उसकी व्हील है उसके ऊपर भी इन्होंने यहाँ पे ऑरेंज कलर की स्ट्रिप यूज़ कर रखी है, मतलब बाइक से थोड़ा मैच होती हुई है। और उसके पीछे की तरफ ये आप इस गार्ड देख पा रही है, गार्ड क्या करता है, मतलब अगर बारिश का मौसम हो, कीचड़ का मौसम हो, तो क्या होता है बाइक से पीछे छींटे निकलते हैं, उसको ये प्रोटेक्ट करता है ताकि आपको पीछे बैठने वाले को कोई समस्या ना हो। और पीछे की तरफ भैया आप इसका शोकर्स आपको देख पा रहे हो ताकि आपको जो बैठने में कोई दिक्कत ना हो। कंफर्टेबिलिटी जो सस्पेंशन है वो सारा सारा इसी के ऊपर डिपेंड होता है। तो मतलब ये यहाँ पे इन्होंने सेंटर में ही मैनेज कर रखा है। इनकी एफ जेड बाइक हो चाहे एम टी फिफ्टीन हो चाहे एफ जेड एक्स हो, अदर कोई भी हो, मतलब उसका सेंटर में ही शॉकर प्रोवाइड हो जाता है। और इसका भी जो सीट की बात करना, सीट काफ़ी मतलब सीट का जो ऊपर का पोर्शन है वो काफ़ी मेरे को ना हार्ड लगा। और जो हार्ड मतलब ये नहीं कह रहा कि भी सीट भी हार्ड है, मतलब जो लेदर इन्होंने यूज़ कर रखा है ना वो काफ़ी हैवी मटेरियल का यूज़ कर रखा है, मतलब हैवी स्टफ़ है। और जो अंदर की सॉफ्टनेस है वो बिल्कुल सही है, मतलब कंफर्टेबिलिटी है। दो बंदे आप आराम से इसके ऊपर बैठ सकते हो। यहाँ पे आपको थोड़ी बहुत लाइंस के साथ ये इसका डिज़ाइन यहाँ पे मैनेज कर रखा है। तो चलिए इसकी बैक प्रोफाइल की बात करते हैं। बैक प्रोफाइल आप इसकी देख पा रहे हो भाई, काफ़ी ठीक ठाक इन्होंने दे रखी है। पीछे की तरफ थोड़ा यहाँ पे मेटल्स का ज़्यादा यूज़ इन्होंने कर रखा है। तो क्लोज व्यू इसमें आपको दिखाता हूँ कि क्लोज व्यू इसमें साथ में यहाँ पे क्या है, इसमें ये रिफ्लेक्टर का भी काम करती है लाइट, आप ध्यान से देख सकते हो। लाइट के ऊपर कंपनी ने यहाँ पे थोड़ी ये पन्नी यहाँ पे लगा रखी है, मैं इसको हटा देता हूँ ताकि आप क्लोज व्यू इसका आराम से देख सकते हो। तो इसको मैं आपको ना ऑन करके दिखाता हूँ कि ऑन होने के बाद ये लगती कैसी है। तो आप देख सकते हो इसमें ना आपको सारा पूरा एलईडी सेटअप यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। सेंटर में ये क्या ये रिफ्लेक्टर का काम करता है। तो भाई इस प्राइस के सेगमेंट के हिसाब से तो बाइक के लुक मेरे को यार ठीक सी लगी, मतलब फुल एलईडी सेटअप आपको पीछे मिल जाता है और आगे की तरफ आपको पूरा एलईडी सेटअप विद प्रोजेक्टर के साथ मिलता है। और भाई इसके इंडिकेटर्स की बात करें तो इंडिकेटर आप इसके देख पा रहे हो भाई, इंडिकेटर्स आपको मिलते हैं सिंपल फ्रंट की तरह ही येलो कलर के अंदर। तो इनका विजिबिलिटी मैंने आपको फ्रंट में ऑन करके दिखा दिया था। और नीचे की तरफ आप देख सकते हो यहाँ पे नंबर प्लेट आपकी लगती है और इसके ऊपर यहाँ पे लाइट मैनेज कर रखी है ताकि नंबर प्लेट आपकी इजीली शो हो सके। और साथ में साइड बाय साइड आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टर भी मिल जाते हैं। तो भाई ये थी कुछ बाइक की एफ जेड एक्स की बैक की प्रोफाइल आपने देख ली। तो अब हम बात करते हैं भाई इसके टैंक साइज़ के बारे में कि टैंक साइज़ में क्या कुछ इन्होंने यहाँ पे चेंज कर रखा है, क्या कुछ ग्राफिक्स यहाँ पे यूज कर रखे हैं, उसके बारे में हम पूरी बात करेंगे। तो चलिए चलते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो भाई टैंक की जो लुक है वो काफ़ी बड़ी इन्होंने दे रखी है, काफ़ी बोल्ड इन्होंने दे रखी है। बीच में यहाँ पे ब्लैक कलर की आपको स्ट्रैप यहाँ पे पूरी इन्होंने लगा रखी है और आउट आउटर में जितना भी इसका एरिया सारा सारा आपको ऑरेंज के अंदर मिल जाता है। ग्राफिक्स के यहाँ पे ज़्यादा यूज़ आपको नहीं मिलेगा। और वही जो क्लोजर इसका लुक देखे तो हल्का हल्का सा मतलब है ना मैट कलर तो है, पर हल्का हल्का इसके अंदर आपको स्पार्कल्स भी देखने को मिलता है। इसकी जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी वो आपको 10 लीटर की मिलती है। अगर रिजर्व की बात करें तो वो आपको 1.6 लीटर इसका रिजर्वेशन फ्यूल कैपेसिटी आपको प्रोवाइड हो जाती है। यहीं से आपका की इनपुट करने से इजीली ओपन हो जाता है। मतलब काफ़ी हैवीली बाइक का जो टैंक है वो आपको इसमें शो होता है। तो भाई चलिए इसके बात करते हैं साइड लुक्स के बारे में। तो साइड लुक्स आप इसका देख पा रहे हो, लेफ्ट साइड की तरफ से बाइक कुछ ऐसी लगती है, सेम वही है राइट की तरह आपको मतलब यहाँ पे एफ जेड एक्स की यहाँ पर इन्होंने बैजिंग कर रखी है। साइड में आप इसका ये शॉट देख सकते हो, मतलब वाइट में बाइक आपको लगती कैसी है। तो चलिए थोड़ा क्लोजर चलते हैं और देख सकते हैं यहाँ पर आपको फिर से यामाहा की बैजिंग इन्होंने यहाँ पे कर रखी है, थ्री डी प्रिंट नहीं है। और वही साथ में यहाँ पे हनी कॉम टेक्सचर का थोड़ा सा डिज़ाइन यहाँ पे दे रखा है इन्होंने। और ये जो आप ये देख पा रहे हो जो नेट है, ये क्या होता है कि अंदर इम्पैक्ट नहीं जाने देता बाइक गिरने वगैरह पर। साथ में मेटल के अंदर फुट रेस्ट आपको इसका प्रोवाइड हो जाता है। और इसके गियर मैकेनिज्म की बात करें तो आपको five speed manual gear box आपको इसके अंदर प्रोवाइड हो जाता है, मतलब पाँच गियर आप इसमें लगा सकते हो। और बाइक के अंदर आपको साथ में कूलेंट फीचर भी इसके अंदर मिल जाता है। और साथ में नीचे की तरफ देख सकते हो इसका ये पूरा पार्ट, ये प्लास्टिक पार्ट है, इसमें अंदर कुछ कुछ ज़्यादा मैनेज नहीं कर रखा, मतलब वैसे ही प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे इन्होंने दे रखा है क्योंकि लेग गार्ड आपको इसमें नहीं मिलता है। नीचे की तरफ इसका इंजन गार्ड आप देख पा रहे हो, ये पूरा पूरा जो इंजन गार्ड अदर बाइक में आता है प्लास्टिक का, मगर इन्होंने इसके अंदर दे रखा पूरा फुल मेटल के साथ, क्योंकि जो रॉयल इनफील्ड हंटर है उसके अंदर भी आपको इसी की जगह है यही पार्ट आपको फुल मेटल के अंदर ही मिलता है। दोनों बाइक में जो इंजन प्रोटेक्शन गार्ड है वो फुल मेटल में आपको प्रोवाइड हो जाता है। तो चलिए एक बार बात कर लेते हैं भाई जो बाइक का जो माइलेज वगैरह वो आपको क्या कुछ मिलता है। जो इसका माइलेज है वो आपको मिलता है 48 किलोमीटर जो कंपनी क्लेम करती है।
मतलब एक लीटर में आप इसको फोर्टी किलो फोर्टी एट किलोमीटर तक आप इसको चला सकते हो, क्योंकि वन फिफ्टी सीसी का इंजन है तो इसके हिसाब से तो भाई इतना माइलेज तो बाइक का बनता भी है। तो चलिए बात करते हैं इसके टैकोमीटर के बारे में और देखते हैं वहाँ पे क्या कुछ इन्होंने चेंज कर रखा है। तो भाई सामने आप इसका देख पा रहे हो स्पीडोमीटर आपको फुल डिजिटल डिस्प्ले के साथ आपको इसके अंदर प्रोवाइड हो जाता है। और भाई इसमें आपको इसका ऑन करके दिखाता हूँ कि ऑन होने के बाद ये आपका वेलकम करती कैसे, की को ऐसे राइट की तरफ टर्न किया तो कुछ ऐसे आपको ये स्टार्टिंग इसका विजन आपको देखने को मिलता है। तो इसमें आपको ना नॉर्मल तो इन्फॉर्मेशन आपको मिल ही जाती है, साथ में थोड़ी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी कंपनी आपको इसमें दे देती है। मतलब जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है वो क्या है कि वो सारी की सारी आपकी फ़ोन के साथ कनेक्ट होगी। और भाई यहाँ पे आपको ट्रिप वगैरह शो हो जाती है, यहाँ पे आपकी फ्यूल गेज आपका पूरा शो हो जाता है। और इसमें भाई आपको ना जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मतलब डिस्प्ले में कुछ शो नहीं होता, मतलब जो फ़ोन के अंदर आपकी ना लास्ट लोकेशन जो राइडिंग है वो आपकी शो हो जाती है। राइट हम देख पा रहे हैं यहाँ पे एक इग्निशन स्टार्ट बटन है, नीचे की तरफ सेल्फ स्टार्ट बटन इसका यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। और इसके लेफ्ट साइड में चले तो आप देख पा रहे हो यहाँ पर इसका फ्रंट में पासिंग का बटन आपको दे रखा है, जो कि आप जैसे इसको प्रेस करोगे तो आपको पास देने में काफ़ी हेल्प करता है। और यहाँ पे इसका ये लाइट ऑन ऑफ का बटन भी यहाँ पे इन्होंने मैनेज कर रखा है। और जिसके राइट साइड में देख पा रहे हो ये लाइट अप डाउन का, साथ में इंडिकेटर्स और यहाँ पे हॉर्न भी यहाँ पर मैनेज कर रखा है। तो ये थी इसकी स्पीडोमीटर की लुक। आपने देखा कि भाई आपको डिजिटल डिस्प्ले के साथ आपको प्रोवाइड हो जाता है। ये रिजिट का बटन है और साइड में आपको यामाहा का छोटा सा बैज कर रखा है इन्होंने। और एक चीज़ इसमें सबसे यूनिक है भाई, ये देखो आप यहाँ पर आपको ना कार चार्जर इसके अंदर आपको लगाना पड़ता है पहले, मतलब नॉर्मल आपको इसमें यूएसबी वगैरह पोर्ट नहीं दे रखा। मतलब इसमें एक फ़ायदा आ गया, मतलब अगर कार चार्जर परचेज़ करके आप डुअल पोर्ट वाला अगर परचेज़ करते हो तो एक साथ बाइक के अंदर आप दो फ़ोन चार्ज इजीली कर सकते हो। तो ये मेरे को कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत सही लगा है मतलब, और कहीं ना कहीं सही जगह है, मतलब थोड़ा गलत भी, क्योंकि आपको जो चार्जिंग पोर्ट ना कार वाला आपको ना साथ के साथ कैरी करना पड़ेगा, मतलब आप लगा के नहीं रख सकते हो। तो ये थी भाई कुछ इन्फॉर्मेशन। और भाई इसकी चलिए बात करते हैं वन फिफ्टी सी सी इसका इंजन है, तो इंजन की जो पावर परफॉर्मेंस है उसकी बात करते हैं। जो उसकी पावर परफॉर्मेंस है वो सारे के सारे मैं आपको डिस्प्ले में शो कर दूंगा, आप इजीली इसको पढ़ सकते हो। भाई ये था Yamaha FZ X की डेढ़ सौ सीसी इंजन की पावर परफॉर्मेंस के बारे में बात। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसके डायमेंशंस के बारे में, मतलब इसकी लेंथ, विड्थ, हाइट वगैरह, सीट हाइट वगैरह क्या कुछ है। जो भी बाइक की सारी इन्फॉर्मेशन है डायमेंशंस की मैं सारे आपको डिस्प्ले के ऊपर शो कर देता हूँ, आप आराम से उसको भी पढ़ सकते हो। तो भाई ये थी इन्फॉर्मेशन हमारी तरफ से आपके लिए Yamaha FZX one fifty C C two thousand twenty three के बारे में। तो भाई डेढ़ लाख के प्राइस सेगमेंट के हिसाब से तो बाइक की लुक मेरे को काफ़ी हद तक सही लगी है। और हाँ, मैं इसको Value for money भी कहूँगा, क्योंकि भाई डेढ़ लाख के अंदर आपको काफ़ी बोल्ड डिज़ाइन आपको बाइक के अंदर मिल जाता है और वन फिफ्टी सीसी का इंजन आपको इसमें देखने को मिल जाता है। माइलेज भी इसकी काफ़ी ठीक मेरे को लगी, फोर्टी एट किलोमीटर है, काफ़ी सही है।
अगर आपको बाइक पसंद आई हो या फिर आपका लेने का मन हो या आप रोहतक हरियाणा से बिलोंग करते हो तो जो शोरूम की लोकेशन वगैरह वो मैं सारे के सारे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो भी आज का रिव्यू आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि मैं लाता रहूँ आपके लिए और नई नई वीडियो। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपको जय हिंद और जय भारत।